आज आपके सामने पुनः मैं कारक प्रकरण पर चर्चा करने के लिए उपस्थित हुई हूँ। इससे पूर्व मैंने कर्म कारक पर व्याख्यान आरंभ किया था और उसमें कुछ मैंने विशेष बातें जो आपके सामने बताई थी, मैं थोड़ा सा उस पर पहले प्रकाश डालना चाहूँगी कि कर्म कारक से संबंधित सूत्र है कर्तुरीप्सित तमम कर्म। ये पाणिनि अष्टाध्यायी के प्रथम अध्याय के चतुर्थ पाद का उनचासवां सूत्र है और इसका अर्थ बताते हुए मैंने कर्तुः के विषय में आपको बताया था, कर्तुरिति तस्य च वर्तमाने, ये तस्य च वर्तमाने ये पाणिनि का सूत्र है। इस सूत्र के द्वारा कर्तुः में षष्ठी कर्ता अर्थ में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग किया गया है। और ईप्सित के विषय में मैंने बताऊं तो इसमें आप धातु है, सन प्रत्यय इच्छा अर्थ में सन प्रत्यय होता है और सन प्रत्यय करने के पश्चात मति बुद्धि पूजार्थेभ्यश्च सूत्र से मति अर्थात यहाँ मति का अर्थ है इच्छा, मति यहाँ बुद्धि अर्थ में नहीं हो सकता क्योंकि बुद्धि शब्द को पुनः उन्होंने प्रयोग किया है, तो इच्छा अर्थ में यहाँ वर्तमान में त प्रत्यय इस सूत्र से होता है। और इसी संदर्भ में ये जानना भी आवश्यक है कि यहाँ पर वर्तमान में त प्रत्यय नहीं माना जाना चाहिए। यदि वर्तमान में त प्रत्यय होता तो केवल मात्र वर्तमान कर्म, वर्तमान में ही कर्म की जो है कर्तुरीप्सिततम की कर्म संज्ञा हो सकती थी, भूत और भविष्य में की नहीं होती। जैसे कटम कृतवान में भूतकाल में क्रिया हो चुकी है तो इसलिए ये जो कट कर्म है इसकी कर्म संज्ञा ना होती यदि हम केवल मात्र वर्तमान में त प्रत्यय मानते हैं। इसी प्रकार से करिष्यति में भी ना होती। तो इसलिए इस सूत्र का अर्थ यही होता है कि कर्ता के द्वारा क्रिया को जो अभीष्टतम होता है, क्रिया के द्वारा कर्ता को जो अभीष्टतम होता है प्राप्त करने के लिए, वह कारक कर्म संज्ञक कहलाता है। अब इस पर इस अनेक आचार्यों ने, वैयाकरणों ने इस पर विस्तृत चर्चा की है, तो मैं कुछ संक्षिप्त विवरण आपके सामने विभिन्न विद्वानों का रखना चाहूंगी, विभिन्न वैयाकरणों का रखना चाहूंगी। तो भट्टोजी दीक्षित जो कि सिद्धांत कौमुदी के टीकाकार हैं, तो उनके मत को मैं सबसे पहले प्रस्तुत करूंगी। भट्टू जी दीक्षित ने जो अर्थ मैंने अभी आपको बताया, कर्तु क्रिया आप्तुमिष्टतमम कारकम कर्म संयम स्यात्। उन कर्ता को देखिए, कर्तुर ईप्सिततम, कर्ता को जो सबसे अधिक प्रिय हो वो कारक कर्म कारक कहलाता है। तो ये पूर्व व्याख्यान में भी मैंने बताया आपको कि कारकम की हम आवृत्ति करेंगे। कारके सूत्र जिसका अधिकार यहाँ पे प्रस्तुत हो रहा है, वहां से हम कारकम प्रथमा में विपरिणत करके और दो बार यहाँ पे इस वाक्य में आवृत्ति करेंगे। तो क्रियाया आप्तुम इष्टतम कारकम। कारक क्या होता है? तो कई कारक, कई प्रकार से कारक के विषय में मैंने बताया कि कारक क्रिया के साथ जिनका संबंध होता है और संबंध वाक्य में कई प्रकार से होता है। अब ये एक और संबंध बता रहे हैं कि क्रिया के द्वारा कर्ता को जो क्रिया के द्वारा सबसे अधिक प्राप्त करने की इच्छा होती है वो कारक है। वाक्य में तो वाक्य में हम देखते हैं कि वाक्य में कर्ता हो, क्रिया हो और कर्ता क्रिया के द्वारा जो क्रिया व्यापार, क्रिया मीन्स व्यापार एक्शन, तो उस क्रिया व्यापार के द्वारा जिसे भी प्राप्त करने को सबसे अधिक चाहता है वो करता है, वो कारक है। सबसे पहले हम कहेंगे वो क्या है, कारक है। और वो अब कारक क्योंकि अनेक हैं, अनेक प्रकार का संबंध है, ये एक संबंध है प्राप्त करने की इच्छा कर्ता को होना क्रिया के द्वारा, तो ये कारक है। लेकिन इस कारक को फिर एक विशेष नाम दिया और वो है कर्म। तो ये विशेष कारक कर्म कारक कर्म का, कर्म कारकम स्यात्। तो यहाँ इस प्रकार से जब हम दो बार कारक का प्रयोग करते हैं तो एक बार इसको हम कारक संज्ञा कहेंगे, क्रिया के द्वारा कर्ता को जो अभीष्टतम होगा वह कारक है, क्योंकि वो क्रिया का करने वाला है, क्रिया सिद्धि में सहायक है, क्रिया को निष्पन्न करने में निमित्त है। हाँ, निमित्त हम कहेंगे या क्रिया जो है का प्रभाव उसके ऊपर पड़ता है। अब यहाँ पे सूत्र में आ, कुछ शब्द हैं जिनके विषय में आ, हमें जानना आवश्यक है कि सूत्र में कर्तुः किम, भट्टोजी दीक्षित ने एक प्रश्न उठाया कि कर्ता को ही प्रिय होना चाहिए क्रिया के द्वारा, ऐसा कहने का क्या प्रयोजन है। हम सामान्य भी तो कह सकते हैं कि क्रिया को जो प्रिय होता है वो कर्म कारक कहलाता है जिस वाक्य में। तो यहाँ पे देखिए, यदि हम कर्ता को नहीं कहते तो जैसे हमारे पास उदाहरण है माशेषु अश्वम बध्नाति, यहाँ पे माशेषु जो है वो मसूर के खेत हैं, उनमें अश्वम बध्नाति, घोड़े को बध्नाति मीन्स बांधता है। तो यहाँ पे देखिए जो ईप्सित तम है वो क्रिया के द्वारा कर्ता को क्या ईप्सित है? देखिए, अश्व बांधना क्रिया के द्वारा कर्ता को क्या प्राप्त होना है? बंधन क्रिया किसमें होगी? अश्व में। परंतु कर्ता को माश जो है ये भी प्रिय है, क्योंकि अश्व को उनमें बांधना है तो ये भी कर्ता को समान रूप से प्रिय है। परंतु यहाँ पर यदि हम देखें तो यहाँ पे कर्ता को माश प्रिय नहीं है। ये दिखने में लग रहा है कि माश भी चाहिए जिसमें कर्ता अश्व को बांधेगा, परंतु वास्तव में माश जो प्रिय अभीष्ट किसको है, अभीष्टतम किसको है? अश्व को। तो अश्व कर्म है, तो यहाँ पर जो माश है ये कर्ता के अभीष्टतम नहीं है, अपितु कर्म के अभीष्टतम है। तो कर्मणः ईप्सिता माशा न तो कर्तु, तो इसलिए अगर ऐसा होता तो माशेषु में सप्तमी विभक्ति का प्रयोग अधिकरण कारक होने के कारण संभव ना हो पाता, और फिर वहां पर भी माशान अश्वम बध्नाति ये अनर्थ हो जाता यदि कर्तुः इसका प्रयोग इस सूत्र के अंदर नहीं किया होता। अब सूत्र में यदि केवल मात्र इतना ही कह देते कि कर्तुः ईप्सितम कर्म तो भी कार्य चल सकता था, ये प्रश्न उठाया गया है, इसलिए उसका उत्तर भी अनिवार्य है कि तमप ग्रहणम किम अतिशायने तरप तमपौ तमप ईष्टनौ ये प्रत्यय लगते हैं। तो अतिशय दिखाना हो, जो सबसे अधिक जो है जिसको दिखाना हो अतिशय होना, वह तमप प्रत्यय होता है। तो यहाँ पर केवल ईप्सित क्यों नहीं कहा, ईप्सित तम क्यों कहा? तो इस प्रश्न को उठाया है भट्टोजी दीक्षित ने कि तमप ग्रहणम किम, और इसका उत्तर देते हुए कहा, उदाहरण दिया, जैसे पयसा ओदनम भुंगते, यहाँ पे पयस दूध के साथ ओदन भुंगते खाता है कर्ता। यहाँ पर कर्म इत्यनुवृत्तौ पुनः, अभी इसमें पहले तमप ग्रहण की बात का उदाहरण है कि यहाँ पे यदि तमप ग्रहण नहीं होता तो कर्ता को पयस और ओदन दोनों ही प्रिय होने के कारण दोनों की कर्म संज्ञा हो जाती, परंतु तमप का प्रयोग करने के कारण कर्ता को ओदन अभीष्ट तम है, और यद्यपि पयस भी प्रिय है लेकिन वो ओदन बनाने के लिए है, ओदन बनाने में वो सहायक है, इसलिए कर्ता को अभीष्ट तो है लेकिन अभीष्टतम ओदन है, तो इसलिए तमप का ग्रहण किया गया। अब यहाँ पे एक और प्रश्न उठता है, शंका है कि सूत्र में कर्तुरीप्सित तमम कर्म, ये इस सूत्र में कर्म का प्रयोग किया गया है। और इससे पूर्व अधिशिंग स्थासाम कर्म, इसमें भी कर्म का प्रयोग किया गया है, कर्म शब्द का प्रयोग। तो हमें हम जानते हैं कि यदि पूर्व सूत्रों में किसी भी पद का प्रयोग होता है तो अग्रिम सूत्र में उनकी अनुवृत्ति हो जाती है, उन्हें पुनः कहने की आवश्यकता नहीं होती। ये पाणिनि का सिस्टम है, उनकी प्रक्रिया है। तो यहाँ पर अधिशिंग स्थासाम कर्म सूत्र में कर्म का प्रयोग किया है और पुनः उन्होंने इस सूत्र में कर्तुरीप्सित तमम कर्म सूत्र में पुनः कर्म का प्रयोग किया है। तो इसका कोई ना कोई प्रयोजन अवश्य होना चाहिए, क्योंकि यदि निष्प्रयोजन है तो पाणिनि के विषय में हम सोच भी नहीं सकते कि वो किसी भी शब्द को निष्प्रयोजन प्रयोग करेंगे। तो इसका प्रयोजन क्या है? तो इसका उत्तर देते हुए भट्टोजी दीक्षित ने कहा, कर्म ग्रहणम आधार निवृत्त्यर्थम अधिशिंग स्थासाम कर्म और आधारो अधिकरणम, ये मैंने आपके सामने उदाहरण के रूप में सूत्र दिए हैं। तो यहाँ पे कर्म का दूसरी बार प्रयोग करने का प्रयोजन ये है कि यदि हम दूसरी बार यहाँ पर कर्म का प्रयोग नहीं करते तो देखिए जब हम क्रम देखते हैं, सूत्र है आधारो अधिकरणम, ये पहले अध्याय के चतुर्थ पाद का पैंतालीसवां सूत्र है। उसके बाद अगला सूत्र है अधिशिंग स्थासाम कर्म। तो अधि उपसर्ग पूर्वक, अधिपूर्वक शींग, स्था और आस धातुओं के जो अधिक आधार है उसकी कर्म संज्ञा होती है। अब यहाँ पे अधिशिंग स्थासाम कर्म सूत्र में पूर्व सूत्र आधारो अधिकरणम से आधार की अनुवृत्ति भी आ रही है। तो इसलिए कहा अधिशिंग, स्था और आस इन धातुओं के आधार की कर्म संज्ञा होती है। तो आधार की कर्म संज्ञा होती है। तो आगे अब अगला सूत्र, ये जो इसी क्रम में अगला सूत्र परवर्ती सूत्र है जो कि कर्तुरीप्सिततमम कर्म है। तो इसमें अगर हम कहते हैं कि कर्म की आवश्यकता नहीं पुनः कहने की, तो कर्म की आवृत्ति के साथ साथ यहाँ पर आधार की भी आवृत्ति हो रही है, अनुवृत्ति हो रही है। तो जब हम सूत्र का अर्थ करेंगे तो कर्तुर ईप्सित तमम, कर्ता को जो सबसे अधिक प्रिय आधार होता है उसकी कर्म संज्ञा होगी। ये कब? जब हम कर्म को पूर्व सूत्र से अनुवृत्त मानते हैं। और यदि हम कर्म अनुवृत्त मानते हैं तो आधार भी इस सूत्र में प्रयुक्त हुआ है, पूर्व सूत्र से उसकी अनुवृत्ति आई है। तो आधार की कर्म संज्ञा है तो आधार और कर्म दोनों की अनुवृत्ति आगे कर्तुरीप्सिततम सूत्र में मानी जाएगी, होगी। तो जब हम उसकी अनुवृत्ति करेंगे तो फिर हमारे सूत्र का अर्थ होगा कि कर्ता को क्रिया के द्वारा जो ईप्सिततम अधिकरण होगा, आधार होगा, उसी की कर्म संज्ञा होगी। तो देखिए इन्होंने कहा अन्यथा गेहम प्रविशति इत्यत्र स्यात्। तब तो गेहम प्रविशति, यहाँ पे घर में प्रवेश करता है। तो यहाँ पे गेहम जो है ये आधार है और आधार की कर्म संज्ञा हो जाएगी। कर्ता जो कर्ता को जैसे घर में प्रवेश करता है तो यहाँ पे जो भी व्यक्ति करता है, कर्ता को प्रवेश क्रिया के द्वारा क्या चाहिए? गेहम, घर चाहिए। तो यहाँ पर ये जो घर है ये क्योंकि आधार है और आधार होने के कारण यहाँ तो इसकी कर्म संज्ञा हो जाएगी। इसे आ, समझना अनिवार्य है कि यहाँ पर आ, कर्म का पुनः प्रयोग करने का प्रयोजन क्या है। तो पूर्व सूत्र में आधार की कर्म संज्ञा होती है और जब हम कर्तुरीप्सित तमम कहते हैं तो कर्ता को क्रिया के द्वारा अभीष्टतम आधार की कर्म संज्ञा है, ये पूर्व सूत्र से आ गया। तो यहाँ गेहम प्रविशति में कर्ता को प्रवेश क्रिया के द्वारा जो गेह है ये आधार है, रहने प्रवेश करने का आधार, तो इसकी कर्म संज्ञा हो जाएगी। तो यहाँ पर तो हो गया, यहाँ पर तो कोई जो है यहाँ तक कोई कठिनाई नहीं है। तो यदि हम ऐसा नहीं करते हैं तो यहाँ पर तो हो जाएगी, लेकिन अन्य जहाँ पर भी आधार नहीं होगा उसकी कर्म संज्ञा कैसे होगी? जैसे हम कहते हैं कि ओदनम भुंगते, वो चावल को खाता है, तो ये ओदन जो है वो खाना क्रिया का आधार तो नहीं है ना। तो आधार नहीं है इसलिए इसकी कर्म संज्ञा नहीं हो पाएगी। तो इन सब की अन्य जितने भी हैं सा, करण साधन है, फिर उसके बाद पृथक जिनसे हुआ जाता है, उन सब की यदि हम कर्म संज्ञा संबंधी कोई सूत्र होता है तो ये आधार और कर्म यदि बीच में उनकी अनुवृत्ति हो और कर्म का प्रयोग ना किया हो तो उन सब में जो कर्म संज्ञा, कर्म कारक संज्ञा कही गई है वो नहीं हो पाएगी। तो इसलिए यहाँ कर्म पुनः प्रयोग किया गया कि यहाँ पर आधार की कर्म संज्ञा नहीं है, कर्ता को क्रिया के द्वारा जो भी अभिष्टतम होगा उसकी कर्म संज्ञा होगी, चाहे वो आधार हो, चाहे वो साधन हो, चाहे अन्य कोई हो। तो इस प्रकार से यहाँ पे कर्म का प्रयोग अत्यंत अनिवार्य है। यहाँ मैं आपको एक बात और बताना चाहूंगी कि पाणिनि ने जो अपने सूत्रों को जो क्रम दिया है वो उसकी वैज्ञानिक वैज्ञानिकता के विषय में मैं बताना चाहूंगी कि यहाँ पे जब हम भट्टोजी दीक्षित द्वारा दी गई सिद्धांत कौमुदी पढ़ते हैं तो सिद्धांत कौमुदीकार ने इन जो कारकों का क्रम है उसको बदला है। आचार्य पाणिनि ने जो कारकों का क्रम दिया है उनमें सबसे पहला कारक उन्होंने अपादान दिया है। तो अपादान दिया है, फिर संप्रदान, फिर उसके बाद अधिकरण और फिर उसके बाद दिया है इन्होंने आपका कर्म कारक। तो यहाँ पर ये भी जानना अनिवार्य है कि पाणिनि ने ऐसा क्यों किया। भट्टोजी दीक्षित ने पुनः उसको परिवर्तन किया, क्यों? क्योंकि उन्होंने उनके साथ विभक्तियों को जोड़ना है, उन्होंने उनको बताना है कि अगर कर्म कारक है तो उसमें कौन सी विभक्ति होती है, क्योंकि विभक्तियों वाले सूत्र अलग अष्टाध्यायी के अलग अध्याय में हैं, तो वो इसलिए फिर उनको तो उनके साथ जोड़ना है और वहां पर पहला जो सूत्र दिया गया है वो द्वितीया विभक्ति से संबंधित है। तो उन्होंने द्वितीया विभक्ति को साथ में रखने के लिए उन्होंने इसको पूर्व में कर दिया। परंतु ये भी जानना जरूरी है कि आचार्य पाणिनि ने ऐसा क्यों किया। जब आचार्य पाणिनि अष्टाध्यायी लिख रहे हैं तो उन्होंने अगर क्रम कारकों में क्रम जो दिया है वही विभक्तियों का क्रम दे सकते थे, लेकिन इसका विशेष प्रयोजन है और वो विशेष प्रयोजन ये है कि यहाँ पर जैसे पाणिनि का सूत्र है विप्रतिषेधे परम कार्यम और जो है आकटारात एका संज्ञा। तो यहाँ पर ये दोनों सूत्र ये बताते हैं कि एक तो जो कडारा कर्मधारय सूत्र है इस तक एक ही संज्ञा जो है वो मानी जाएगी। अगर दो प्राप्त होती हैं तो जो परवर्ती होती है वो संज्ञा होती है और वो उसके लिए सूत्र है विप्रतिषेधे परम कार्यम। तो जब विप्रतिषेध होता है तुल्य बल विरोध होता है तो परवर्ती होता है। तो इस क्रम को ध्यान में रखते हुए किसकी संज्ञा कर्म कर, कौन सी कर्म कारक संज्ञा करनी है, कौन सी अधिकरण की संज्ञा करनी है, आधार की आधार की कर्म संज्ञा भी होती है, ये हम आगे पूरे पूरे विस्तार से पढ़ेंगे। तो यहाँ पर आचार्य पाणिनि ने इस क्रम को ध्यान में रखते हुए पौर्वापर्य का प्रयोग किया है, इसलिए उन्होंने कर्म को बाद में प्रयोग किया। वो मैंने अभी भी आपको उदाहरण मैंने आपके सामने रखा है कि अधिक कर्म की आवृत्ति और आधार की आवृत्ति जो अनुवृत्ति आ रही है और आधार की कर्म संज्ञा यहाँ पर बताई गई है कि आधार जैसे अधिशिंग स्थासम कर्म, तो यहाँ पे कर्म संज्ञा जो है आधार की बताई गई है।
तो ये मैं बताना चाहती हूँ आपको कि आचार्य पाणिनि ने जो ये दी है, जो क्रम दिया है, वो एक यही प्रयोजन है कि जो बाद वाले हैं वो संज्ञा हो जाए। अन्यथा बहुत सारे स्थल आपको ऐसे मिलेंगे कि जहाँ पर अपादान आदि संज्ञाएं भी हैं और बाद में कर्म इत्यादि या उसके बाद अधिकरण इत्यादि संज्ञाएं भी होती हैं। तो वहां पर कौन सी संज्ञा जो है, कौन सा कारक होगा और कौन सी विभक्ति होगी, इसका निर्णय इन्हीं क्रम से होता है। और उसी क्रम को ध्यान में रखते हुए आचार्य पाणिनि ने यहाँ पर अपने इन क्रम को इस प्रकार से दिया है। अब इसी सूत्र पर आचार्य पतंजलि ने अपने महाभाष्य में चर्चा की है, जिसके विषय में मैं आपको बताना चाहूंगी कि और कुछ मैंने क्योंकि भर्तृहरि दीक्षित भर्तृहरि ने भी और उसके बाद भट्टोजी दीक्षित ने भी इस पर चर्चा की है। तो भट्टोजी दीक्षित का मैंने अभी आपके सामने बताया। तो महाभाष्यकार ने लिखा है तम ग्रहण किमर्थम, उन्होंने भी इस तम ग्रहण पर प्रश्न किया। तो कर्तुरीप्सित तमम कर्म इत्युच्यमाने इह अग्नेर्माणवकम वारयति माणवके अपादान संज्ञा प्रसज्येत। तो यहाँ पर उन्होंने तम ग्रहण को और अधिक स्पष्ट किया है, और वो है कि तम का ग्रहण यदि नहीं होता, कर्तुरीप्सित तम का ग्रहण ना करके फिर तम प्रत्यय ना लगाएंगे तो हमारा सूत्र बनेगा कर्तुरीप्सितम ईप्सितम कर्म। तो यदि केवल मात्र कर्तुरीप्सितमम ईप्सितम तमम ईप्सितम कर्म यदि ऐसा कहते हैं तो जैसे अग्नेः माणवकम वारयति, ये वाक्य है कि अग्नि से माणवक को वारयति में रोकता है। तो यहाँ पर माणवके अपादान संज्ञा प्रसज्येत। सूत्र देखिए अभी क्योंकि हमने सारे सूत्र आपके सामने सभी आगे आने वाले सूत्रों की या व्याख्या अभी हमारी करनी है, लेकिन क्योंकि इस सूत्र को समझने के लिए इनको जानना अनिवार्य है, इसलिए मैं संक्षेप में आपको बता बताने का प्रयास कर रही हूँ कि किस तरह से एक भी शब्द यदि सूत्र के अंदर ना हो तो किस तरह से जो है वो सूत्र सही अर्थ उससे प्राप्त नहीं होगा। तो यहाँ पे देखिए ये सूत्र है वारणार्थानाम ईप्सितः। तो यहाँ पे क्या है, ये पहले अध्याय के चतुर्थ पाद का सत्ताईसवां सूत्र है, सत्ता सत्ताईसवां। तो ये सूत्र है वारणार्थानाम, अर्थात वारण अर्थ वाले, वारण में रोकना, रोकना अर्थ वाले धातु के योग में ईप्सितः, ईप्सित में जिसको वारण किया जाए, रोका जाए, जिस रोकने की क्रिया के द्वारा जो प्राप्त करना चाहे, अर्थात जिसको रोका जाता है उसमें क्या है, आ, कर्म संज्ञा होती है, उसमें प्रथमा विभक्ति का प्रयोग होता है।
यहाँ पर देखिए द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। तो यहाँ पर यदि ईप्सितम होता तो अग्नि मानवकम वारयति, अग्नि से मानवक को रोकता है, तो यह मानवक के अपादान संज्ञा प्रसिज्येत। यहाँ मानव मानवक शब्द की अपादान संज्ञा होगी। देखिए वारणार्थानाम ईप्सिता सूत्र अपादान संज्ञा करता है। वारणार्थक धातुओं का प्रयोग हो तो जिसको रोकना चाहते हैं उसकी अपादान संज्ञा होती है। तो अपादान संज्ञा होने के कारण फिर पंचमी विभक्ति का प्रयोग होता है। तो यहाँ पर भी देखिए इस उदाहरण में भी मैं जब आपको बता रही हूँ कि अग्नि माणवकम वारयति, तो यहाँ वारयति ये वारणार्थक धातु है और इसके योग में ईप्सित कौन है, किसको रोक रहा है वो? माणवकम, माणवक को रोक रहा है। तो यहाँ पे ईप्सित क्या है? माणवक। तो यहाँ पे माणवक की अपादान संज्ञा प्राप्त हो जाती है क्योंकि ये वारणार्थानाम ईप्सितः सूत्र द्वारा अपादान संज्ञा होती है। तो यदि तमम का प्रयोग ना होता तो यहाँ पर माणवकम में माणवक की अपादान संज्ञा होती, ना कि प्रस्तुत सूत्र द्वारा कर्म संज्ञा। तो इसलिए ईप्सित तम कहने की आवश्यकता है। ईप्सित तम होने के कारण यहाँ पे फिर अपादान संज्ञा ना होकर हमारी कौन सी संज्ञा हो जाएगी? कर्म संज्ञा हो जाएगी। तो इस प्रकार से आ, मैंने आपको बताया कि किस तरह से एक भी शब्द यदि सूत्र में ना प्रयुक्त हो तो उसका अर्थ किस तरह से परिवर्तित हो जाता है या अर्थ प्राप्त ही नहीं होता। तो आज इस व्याख्यान में इतना ही। अगले व्याख्यान में मैं आपको और अधिक स्पष्ट करूंगी, अन्य वैयाकरणों का मत भी आपके सामने रखूंगी। तब तक के लिए मेरा नमस्कार।